बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से गांव में जन्म हुआ था एक अद्वितीय आत्मा का, जिनका नाम था गुरु नानक देव जी। उनके माता पिता ने उन्हें साधने की ऊर्जा से भरा हुआ देखा था। बचपन से ही गुरु नानक देव जी ने ज्ञान की खोज में रुचि लिया था। एक दिन उन्हें एक आध्यात्मिक अनुभव हुआ जिसने उनके जीवन को पूरी तरह बदल दिया। गुरु नानक देव जी ने एक अद्वितीय दृष्टिकोण प्राप्त किया जिसने सभी मानवता को एक ही परमात्मा के रूप में देखने का सिखाया। उन्होंने समाज में समता, सद्भाव और करुणा के सिद्धांतों को फैलाया और लोगों को धर्म की सही दिशा में मार्गदर्शन किया। गुरु नानक देव जी के उपदेशों ने एक सामर्थ्यपूर्ण सामाजिक परिवर्तन की शुरुआत की, जिसने सभी धर्मों को एक साथ मिलाकर एकता का संदेश दिया। गुरु नानक देव जी का संदेश था, एक ओंकार, सतनाम, कर्ता पुरख, निर्भय, निर्वैर, अकाल मूरत, अजूनी, सैभं, गुरु प्रसाद। उनका यह उपदेश हर किसी को एक ऊंचे आदर्शों की ओर मोड़ने के लिए एक दिशा प्रदान करता है। गुरु नानक देव जी का जीवन और उनके उपदेश आज भी हमें सच्चे मार्ग पर चलने का प्रेरणा स्रोत प्रदान करते हैं और उन्हें एक महान आध्यात्मिक गुरु के रूप में याद किया जाता है। माता का नाम तृप्ता था। वे एक धर्म गुरु और संत थे, जिनके उपदेशों और जीवन के उदाहरण से लोगों को मार्गदर्शन मिलता था। गुरु नानक जी का जीवन धर्म, सच्चाई और सेवा में समर्पित रहा। उन्होंने समाज में अंतरिक्ष और समता की बात की और अलग अलग सामाजिक वर्गों के बीच एकता को बढ़ावा दिया। गुरु नानक जी ने बचपन से ही दिखाया कि उन्हें दरिद्र, दुखी और असहाय लोगों की सेवा करने में बड़ा आनंद मिलता है। उनकी दिव्य उपासना और अनुभव से भरी सिखियों को धर्म के मार्ग पर चलाने का नेतृत्व किया। एक बार गुरु नानक जी को काशी यात्रा के दौरान एक आतंकवादी ने पूछा, क्या तुम्हारा धर्म सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? तब गुरु नानक जी ने कहा, नहीं, महत्वपूर्ण नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण है मानवता। गुरु नानक जी के जीवन और उनके उपदेशों ने लोगों को धार्मिकता, सच्चाई और सेवा के मार्ग पर चलाया। उनका संदेश आज भी हमें सही दिशा में चलने के लिए प्रेरित करता है। पंद्रह सौ उनहत्तर ईसा पूर्व बाबा नानक देव जी का जन्म हुआ था। उनका असली नाम नानक था, जो बाद में गुरु नानक बन गया। उनके माता पिता में नेतृत्व और सांत्वना की भावना थी। एक दिन बचपन में ही उन्होंने एक दीपक को देखकर विचार किया कि जीवन का मकसद है प्रकाश और ज्ञान का प्रसार करना। इस उद्देश्य के साथ वो चल पड़े और विभिन्न स्थानों पर भ्रमण करते हुए लोगों को सिखाते रहे। गुरु नानक देव जी ने एक एक करके पंच प्रमुख गुरु बनाए और अपनी शिक्षाओं को गुरु ग्रंथ साहिब में समाहित किया। उनकी सिखें तात्कालिक समाज में सामंजस्य और एकता की बातें थीं। गुरु नानक देव जी की शिक्षाएं हमें मानवता, एकता और समरसता की ओर प्रेरित करती हैं। उनका संदेश है कि ईश्वर सभी मनुष्यों में है और हमें सभी को बराबरी और प्रेम के साथ देखना चाहिए।
गुरु नानक देव जी का जीवन कहानी अत्यंत प्रेरणादायक है। उनका जन्म चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था। उनके माता पिता में होने वाली एक साधारणता की बात ने उन्हें समझाया कि सभी मानव समान होते हैं। गुरु नानक जी ने एक यात्रा पर निकलकर विभिन्न स्थानों पर विचारशीलता और धार्मिक सद्भाव की बातें सुनाई। उनका सिखाया धर्म, साधारणता और सेवा का भाव समृद्धि की दिशा में आगे बढ़ाया। गुरु नानक जी की बानी, जो गुरु ग्रंथ साहिब में समाहित है, मानवता और एकता के सिद्धांतों को बोलती है। उनका संदेश आज भी हमें मार्गदर्शन करता है और समाज में सुधार लाने की प्रेरणा प्रदान करता है।